So iOS 17.4 already release हो चुका है। आइए देखते क्या नया देखने को मिलता है। काफ़ी सारे नए चेंजेस आ चुके हैं 17.4 में। मैं पर्सनली तो बहुत ही एक्साइटेड हूँ नए फीचर्स देख के। तो इस वीडियो में हम बात करें क्या नए फीचर्स हमको देखने को मिल रहे हैं एंड इसको कंपेयर करेंगे हम iOS 17.3.1 के साथ। तो इस वाले फ़ोन में 17.3.1 है एंड यहाँ पे आपको 17.4 देखने को मिलेगा। इतना ही नहीं, Bug Fixes की बात करेंगे, बैटरी की बात करेंगे, परफॉर्मेंस की बात करेंगे, क्या आपको Update करना चाहिए नहीं करना चाहिए, एंड ऑफकोर्स इसके बाद कौन से नए iOS version आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन आपको ना सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। अब आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले मेरी बैटरी परसेंटेज आप देख लो, 71% है। जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ता जाएगा हम देखेंगे एंड में हमारा बैटरी परसेंटेज कितना रह जाता है, जिससे हमको पता चलेगा 17.4 में हमारे बैटरी पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। चलिए तो बात करते हैं नए फीचर्स के बारे में, सेटिंग्स में चलते हैं एंड सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में चलते हैं, दैट इज बैटरी में। अब यहाँ पे आपको अलग से कुछ कैटेगरीज दिख रही है। अब पहले अगर आप देखोगे iOS 17.3.1 में तो यहाँ पे हम बैटरी में आएंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये सेम दो कैटेगरीज आपको नहीं दिख रही थी, आपको सिर्फ बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग दिख रहा था, लेकिन अब आपको ये दो कैटेगरीज दिख रही है। तो जैसे बैटरी हेल्थ में आएंगे अब हमको एक मेजर डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है, दैट इज नॉर्मल लिखा हुआ आ रहा है। दैट इज अब अगर यहाँ पे आपको नॉर्मल दिख रहा है तो अगर आप बैटरी हेल्थ का ये परसेंटेज देख के डिस्टर्ब हो जाते हो तो बेटर ये है कि इस मेन्यू के अंदर आइए मत। अगर आपका बैटरी नॉर्मल है तो कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ऑफकोर्स अगर आपको डिटेल में जानना है तो यहाँ पे आपको नॉर्मल तो दिख ही रहा है, आपकी बैटरी हेल्थ कंप्लीटली नॉर्मल है, बैटरी कैपेसिटी आपकी दिख रही है 100%, साइकिल काउंट जो पहले अबाउट वाले सेक्शन में था वो अब शिफ्ट होकर यहाँ पे आ चुका है आईफोन 15 में। एंड उसके बाद आपको मैन्युफैक्चरिंग डेट, फर्स्ट यूज, ये सब यहाँ पे दिख जा रहा है। एंड प्लस जब वापस आते हैं तो यहाँ पे आपको चार्जिंग ऑप्टिमाइजेशन का जो ऑप्शन है अब अलग से कैटेगरी दिख जाएगी। तो ऑफकोर्स आपको जो भी ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग या फिर 80% लिमिट सेट करना हो यहाँ पे आके कर सकते हो। एक और खुशखबरी स्पेसिफिकली आईफोन 15 के यूजर्स के लिए, तो यहाँ पे बैटरी हेल्थ में आएंगे एंड यहाँ पे इस लिंक पे जैसे ही टैप करेंगे अब यहाँ पे आपको लिखा हुआ आ रहा है the original battery was design to retain 80% capacity at 1000 cycles. तो पहले 500 चार्ज साइकिल्स आपको दिख रहा था, ये अब 1000 चार्ज साइकिल दिख रहा है। तो ये स्पेसिफिकली आईफोन 15 के लिए, क्योंकि एप्पल के हिसाब से आईफोन 15 की बैटरी कहीं ज़्यादा बेटर है दूसरे आईफोन से। तो अब 1000 चार्ज साइकिल्स तक आपकी बैटरी हेल्थ सिर्फ 20% ड्रॉप होगी। चलिए तो अब चलते हैं एप्पल म्यूजिक की तरफ। तो यहाँ पे एप्पल म्यूजिक में आपको एक थोड़ा सा चेंज देखने को मिल रहा है, दैट इज लेआउट का चेंज। तो यहाँ पे जो पुराना एप्पल म्यूजिक था वहाँ पे आपको लिसन नाउ दिख रहा था, अब उसकी जगह पे यहाँ पे आपको होम दिखेगा एंड ये सेम चीज़ आप बुक्स में भी देख पाओगे। इसके सिवा एप्पल म्यूजिक में अब आपको मेड फॉर यू में एक और सेक्शन दिख जाएगा, that is heavy rotation mix. तो इसमें होगा ये कि जो सॉन्ग्स आप रेगुलरली सुन रहे हो वो इसमें जाके ऐड हो जाएंगे एंड एवरी डे Update होगा। ऑफकोर्स iOS 17.4 का Update नहीं है, लेकिन ओवर द एयर हर आईफोन को पास कर दिया गया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इमोजीज के बारे में। तो कुछ नए इमोजीज ऐड कर दिए गए iOS 17.4 में। तो ये वाले इमोजीज एंड और बहुत सारे ऐसे इमोजीज जो ऐड कर दिए गए। लेकिन अब चलते वापस सेटिंग्स में एंड हम बात करेंगे most important category that is stolen device protection. तो सबसे पहले हम आएंगे फेस आईडी एंड पासकोड में एंड यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन। अब सबसे पहले तो इसका लेआउट भी चेंज हो चुका है। आइए बताता हूँ इसके पहले दैट इज iOS 17.3.1 में आपको क्या देखने को मिल रहा था। तो पहले आपको स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन ऑन या ऑफ करने के यहाँ पे ऑप्शन मिल जा रहा था, लेकिन अब इसकी खुद की एक कैटेगरी बन चुकी है। यहाँ पे ऑफकोर्स आप ऑन ऑफ इसको कर ही सकते हो, लेकिन इसके सिवाय रिक्वायर सिक्योरिटी डिले, इसको अगर आप फैमिलियर लोकेशंस पे नहीं लेकिन ऑलवेज ऑन रखना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। अब स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन में रिक्वायर सिक्योरिटी डिले क्या है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल हम फोकस करते हैं iOS 17.4 पे। तो इसके सिवाय साइड लोडिंग ऑलरेडी आ चुका है, लेकिन स्पेसिफिकली उन सब के लिए जो ईयू में रह रहे हैं। तो अगर आप इंडिया में हो तो आपको साइड लोडिंग का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो साइड लोडिंग बेसिकली यही करेगा कि आप कोई भी थर्ड पार्टी ऐप स्टोर से ऐप्स डाउनलोड कर सकते हो। इसके सिवाय सेटिंग्स में आते हैं, एक और चेंज यहाँ पे बता देता हूँ, सीरी एंड सर्च में आएंगे एंड ऑल द वे नीचे आएंगे तो यहाँ पे अब आपको एक ऑप्शन मिला मैसेजिंग विद सीरी एंड इसके नीचे आपको ऑप्शन मिला रीड मैसेजेस। तो अगर आप ऐड लैंग्वेज पे क्लिक करोगे तो आपके ये सब लैंग्वेजेस में कोई भी मैसेज होगा तो रीड करके बताएगा आपका सीरी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे आपको हिंदी का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। एंड अगर आई मैसेज की बात करें तो अब आई मैसेज और भी ज़्यादा सिक्योर हो चुका है एंड वो है ड्यू टू एप्पल का पी क्यू थ्री। तो इसके वजह से अब आपके आई मैसेज और भी ज़्यादा सेव हो चुके हैं फ्रॉम हैकर्स। तो अगर सारे मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स का कंपेयर करें तो आज के तारीख में आई मैसेज सबसे सिक्योर प्लेटफॉर्म है। एंड जब आई मैसेज की बात चली रही है तो आइए मैसेजेस भी देख लेते हैं। तो सेटिंग्स में सबसे पहले हम चलेंगे मैसेजेस में एंड यहाँ पे ऑल द वे नीचे एक नया सेक्शन आपको देखने को मिल रहा है which is messages from business. तो कोई भी बिजनेस सर्विस में अगर आपने एनरोल किया है, जैसे कि फ्लाइट अलर्ट्स हो गए, ऑर्डर स्टेटस हो गया, तो वो सब सिक्योर तो रहेंगे ही, प्लस वहां पे आपको ग्रे बैकग्राउंड दिखेगा जिससे आपको पता चलेगा वो मैसेज कोई बिजनेस की तरफ से आया है। इसके सिवाय Bug Fixes की बात करें तो पहले नोटिफिकेशन सेंटर में एक बग था जो अब सॉल्व हो चुका है। ऑफकोर्स मेरे एक भी आईफोन में नोटिफिकेशन सेंटर में कोई भी बग फेस नहीं हो रहा था, लेकिन अगर आपको बग फेस हो रहा था वो सॉल्व हो चुका है 17.4 में। इसके सिवाय फाइंड माई में जो कॉन्टैक्ट पिक्चर्स है वो ब्लैंक हो जा रहे थे, वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। डुअल सिम यूजर्स के लिए फोन नंबर जो है वो चेंज हो जा रहा था प्राइमरी टू सेकेंडरी, तो वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। इसके सिवाय अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो अगेन मेरे को परफॉर्मेंस में कोई भी इशू नहीं आया है, काफ़ी स्मूथ चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम अभी तक मैंने फेस नहीं किया है। बैटरी की बात करें तो आइए देख लेते हैं अब हमारी बैटरी परसेंटेज क्या है। तो आप देख सकते हैं 68% है एंड जब तक मैंने वीडियो किया तो इतना मेजर ड्रॉप नहीं हुआ है। ऑफकोर्स क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें बैकग्राउंड में चल रही है, ऑटो लॉक भी ऑफ पे है, इसकी स्क्रीन कॉन्स्टेंटली चल रही है, तो इतना मेजर बैटरी ड्रॉप अभी तो नहीं दिख रहा है। लेकिन आइए अब बैटरी हेल्थ देख लेते हैं। तो iOS update करने से पहले मेरी जो बैटरी हेल्थ थी वो थी 100%।
अब चलते हैं सेटिंग्स में एंड देखते हैं बैटरी हेल्थ हमारी क्या है। तो ऑफकोर्स अभी भी 100% है, तो बैटरी हेल्थ ड्रॉप नहीं हुआ इस Update को करने के बाद। लेकिन अगेन डिटेल में अगर आपको जानना है कि iOS 17.4 से बैटरी पे क्या इंपैक्ट होने वाला है, परफॉर्मेंस क्या है, तो वो सब के लिए मेरे नेक्स्ट वीडियो के लिए ज़रूर वेट करिए। लेकिन फिलहाल अगर आप बात करो कि आपको Update करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो देखो बहुत सारी नई चीज़ें आपको देखने को मिल रहा है iOS 17.4 में। अगर इन सब फीचर्स को माइंड में रखें तो ये सब आपको Update कर लेना चाहिए। लेकिन अगर आप कंसर्न हो कोई बग्स आ जाएंगे या फिर कोई इश्यूज आ जाएंगे आपके फ़ोन में, तो अगर ये सब प्रॉब्लम से आप बचना चाहते हो तो फिर थोड़ा सा वेट करिए। नेक्स्ट वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा ये Update आपको करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं व्हाट्स नेक्स्ट। तो iOS 17.5 आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अप्रैल के स्टार्टिंग या फिर मिड तक। तो यहाँ पे आपको iOS 17.5 देखने को मिल जाएगा, लेकिन आपको उसके बीच में आपको iOS 17.4.1 भी देखने को मिल सकता है ड्यूरिंग दिस मंथ। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि जो मेजर अपडेट्स होते हैं, 17.3 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया, ये सब मेजर अपडेट्स होते हैं, वहाँ पे आपको कुछ नए फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो iOS 17.5 में काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ऑफकोर्स वो तो हम अप्रैल के वीडियो में कवर करेंगे। फिलहाल अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए। चैनल पे पहली बार आओ सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।